हेलो फ्रेंड स्वाइगत है आपका आपका इस यूटूब चेनल जेके स्टुटि माटिरियल में जहां मैं आपके लिए स्टुटि माटिरियल प्रीविस यर कोस्टिन पेपर और इंपॉर्टन नोटिफिकेशन लेकर आता रहता हूं एक्जाम में प्रॉब्लम नहों कि आपका पेपर पेटरन किस तरीके से होगा तो यह वीडियो में आपके लिए इसलिए लेकर आए हूं सभी कोस्टिन का माटल पेपर पता हूंगा चाहे वो मेडिकल हो चाहे वो आठ्स हो सभी सब्चेक्ट आप देख सकते हैं आगे वीडि चलते हैं हम इस वीडियो पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक करें आगे चलते हैं हम इस वीडियो पर जैसा कि आपका यह कमिस्ट्री का पेपर है 12th class का आपका माडल पेपर किस तरीके से होगा 70 मॉक्स का पेपर पूरा ह यहां पर आपको total 28 question होंगे, 4 section होंगे, सबी question आपको compulsory होंगे section A में आपको question number 1 to question number 7, very short answer type question होंगे, 1 marks का each section B आपको 8 से 13, question number 8 से 13, short answer type question होंगे, 2 marks each or section C में आपको question number 14 से question 25, short answer type question होंगे, 3 marks का each और section D जो है आपका contain question 26 to question number 28 long answer question होंगे 5 marks each और यहाँ पर आपको oral choice होगी internal की जो long answer question है वहाँ पर जो 5 marks के question है तो यहाँ पर हम चलो जाते हैं यहाँ पर आगे जो हमारा paper है जैसा कि आपका section A जो है 7 question होंगे 1 marks each तो यहाँ पर आपको यह question दिये हुए हैं 1 marks का एक question होगा आपका तो आपको यह question इनमें से exam में आ सकते हैं आप इनको no down कर सकते हैं आपके लिए बहुत ही important रहेगा इस 7 question आपके हैं तो section B जो आपका है 2 marks each होगा 6 marks का एक question आपके बनेंगे 12 marks यह दिखो वह हम तक दो हुआ question 10 यहाँ पर आपको R में दिया हुआ question 11 भी आपको R में दिया हुआ यहाँ पर आपको 2 question R में दिये जाएंगे फिर question 12, question 13 तो यहाँ पर आपको section C जो start होगा 3 marks each होगा total question 12 होगे 12 question 3 marks each तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अपना model paper 14, 15, 16 यहां पर आपको पूरे question दिये हुए है फिर आपका जो last यहां पर session जो है session D section D जो आपका 5 marks का A question होगा आपको कितने करना है 3 question कुछ और open choice में होगा तो आपको यहां पर यहां पर यह सालो करना है तो साथ ही में मैं आपको एक बात बता हूँ जैसा कि आपको 30% relaxation में लिए है उसमें कुछ यूँ इस तरीके से होगा जो आपका section A है जहां पर आपको 7 question करने है एक marks के एक है तो इस relaxation में आपको 7 नहीं करने पड़ेंगे कम से कम 5 करने पड़ेंगे हर मतलब आप अपनी तरफ से देख सकते हैं हर session में आपको question पूरे दिये जाएंगे आपको यहां पर खुद ही 30-30% कम question करने हैं 70% attempt करने हैं जैसा कि आपको यहां पर 6 question दिये हुए हैं यहां पर आपको 4 करने पड़ेंगे और यहां पर आपको 12 question दिये हुए हैं तो आपको यहां पर about 8 question करने पड़ेंगे यह आपको इस तरीके की आपको choice दिये हुई है तो यहां पर हम जाते है next subject पर next है हमारा physics physics का model paper 5 question each one of mocks 5 question पहले होंगे जो 1 mocks question जो question है 1 mocks पहले 5 question है हर question 1 mocks का है और section B में आपको 5 question दी हुए हर question 2 mocks का है और section C में आपको 5 question दी हुए हर question 3 mocks का होगा section D जो है आपको one valid based question होगा 4 mocks का यहां पर आप देख सकते हैं किस तरीके से आपका question आएगा section E जो होगा आपको 3 question दी जाएंगे 5 mocks का एक question होगा यहां पर आप देख सकते हैं कर सकते हैं और जैसा कि आपका 30% relaxation है तो हर section में आपको 30-30% कम-कम question करने हैं जैसा कि यहां पर 5 में से 4 और section B में 5 में से 4 और यहां पर 5 इसी तरीके से आपको सभी session से question attempt करने हैं यह था आपका physics का हम जाते हैं next आगे English का model paper कुछ इस तरीके से आपको question paper होगा पहला आपको reading comprehension होगा जो 10 marks का question होगा फिर आपको language skill होगा यहां पर आपको 5 question पूछे जाएंगे यह देख सकते हैं आपको कहां कहां से पूछा जाएगा official business letter होगा report होगा post होगा paragraph होगा diary entry होगा resume होगा dialogue होगा article कोई होगा पांच होगे आपको यहां पर यहां पर दिये हैं कुछ जएदा आपको 5 attempt करने हार एक 6 marks का होगा फिर आपको grammar में से यहां पर आपको दिये जाएंगे passage में से article होगे दो conjunction होगे दो article दो preposition होगे फिर message होगी यहां पर आपको 3 item यहां पर only 3 items in total यहां पर आपको work के बारे में लिखना है और यहां पर model के बारे में फिर आपको question conditional पर होगा फिर आपको related class पर होगा आपको narration पर होगा फिर आपकी literature की बारी आती है आपको यहां पर full text प्रस्गए poem से followed by three questions, poem से 3 questions होगे फिर two out of four questions आपको करने पड़ेंगे, two करने out of four questions, three marks का एक question होगा जो आपको पूछा जाएगा यहां पर poem में से, poem में से theme, structure, expression और application में से, तो यहां पर आपको दो question और MCQ होगे, जो होगे poetic device पर short story, poetic device होगी मगर होगे short story से, फिर आपको two out of three short answer type question पूछे जाएंगे, पर आप आपको तीन पूछे जाएंगे, सिर्फ का आपको दो करने हैं, वो आपको पूछे जाएंगे short story से, जो comprehension और expression से, आपके जो चार short answer type question होगे, वो आपको short story से पूछे जाएंगे, understanding technique, characterization, application और expression से, फिर तीन में से दो question और आपको करने पड़ेंगे, यह आपको ऐसे में से प comprehension technique और expression के बारे में, जहां पर आपको दो question और पूछे जाएंगे, short story से, वहां भी technique expression, चार में से दो question और करने पड़ेंगे आपको, वो होगा, essay में से understanding structure और application, और दो question long होगे, जो आपको पूछे जाएंगे, play से, channel, category, characterization, theme, technique, application, कुछ भी पूछ सकते हैं, दो में से आप पांच marks का आपका question होगा, और आपको जो model paper है, कुछ इस तरीके से, comprehension होगा, यहां पर आपको 10 question करने पड़ेंगे, इस comprehension से, section B आपका language skill होगा, यहां पर आपको लगबग 8 ती होएं, आपको 5 करने attempt, इस तरीके से आपका होगा, आपका यह grammar, कुछ यूँ, फिर आपको literature ह होगा, जैसा समझाया वैसे ही आपको यहां पर होगा, पहली poem में से आपको question होगे, फिर यहां पर दुबारा poem, short stories, सब कुछ जो बताया है उपर, same to same, उसी तरीके से, यह थी आपकी English, अब next object पर जाते हैं, यह है हमारा bottom का subject, 14 questions यहां पर आपको यहां पर बता रहा है, य यहां पर total आपको 14 questions है, question paper में, जो सबी के सबी compulsory है, section A में आपको question 1 से question 4 तक objective type question होगे, one marks each होगा, section B आपको question 5 से 7 तक very short answer type question होगे, 2 marks का each होगा, section C question 8 से 12 short answer type question होगे, जो 3 marks का each होगा, section D जो आपका है question 13 और 14, 2 questions होगे, long answer जो 5 marks के होगे, तो यहां पर आपको पहले 4 mc के होगे हैं, एक marks के question, section B दो marks each, इस तरीके से आपका paper, section C 3 marks each, कुछ यू, section D जो आपका 5 marks each, कुछ इस तरीके से आपके, साथ में यहां पर भी R में question होगे, अब हम जाएंगे आपको यहां पर, जैसे हमारा, बाटनी भी होगया, अब EBS की तरफ जाते हैं, जरा EBS को देखते हैं, यह हैं हमारा EBS का, यहां पर all questions और composer ही बताया हुआ है, question number 1 से, question number 8, जो पहला session होगा, objective या multiple choice question होगा, एक marks का each, question number 9 से, question number 18, very short answer type question, 2 marks का each, question number 19 से, 27, very short answer type question, 3 marks का each, question number 28, question number 30, long answer type question, 5 marks का each, साथ में internal twice भी, अब जैसे model paper देखते हैं, objective and multiple based question, आपको 8 question होगे, यहां पर दिये होगे, एक marks का एक question होगा, section B जो आपका है, 2 marks का एक question होगा, 10 दिये होगे, और section C, short answer type question, 3 marks का एक question, 9 question दिये होगे, long answer में आपके 3 question होगे, 5 marks का एक question, यह हमारा EBS, अब हम जाते हैं, mathematics से start करते हैं, आपको यहां पर, मैं आपको बताऊं, relation and function जो आपका unit है, वहां पर, दो question होगे, आपको एक marks वाले, और यहां पर 4 marks का, 2 question, और, matter season determinant के, 1 marks का, 1 question, 2 marks का, 1 question, 4 marks का, 1 question, 6 marks का, 1 question, यहां पर, और, calculus में से, 3 marks वाले, 2 question, 5 marks वाले, 4 question, 3 marks वाले, 6 question, total 44, vector and 3 dimensional geometry में से, 1 marks वाले, 1 question, 1 marks, यहां पर आपको, 2 marks वाले, 4 marks वाले, 2 marks वाले, 6 marks वाले, total 17, linear programming में से, आपको, 2 marks वाले, 4 marks वाले, total 6, probability में से, आपको, 2 marks वाले, 2 question आएंगे, और, एक 6 marks वाले वाले, और, यह आपके total वाले, 100, total question वाले, 29, अब हम math की तरफ जाते हैं, यहां पर जो आपको question paper होगा, total 29 question होंगे, 4 section में होंगे, A, B, C, D, section A में आपको multiple choice question होगा, question 1 से, question 4, जो एक marks होगा, section B, 8 question होंगे, question 5 to 12, 2 marks each, section C, 11 question होंगे, question 13 से, question 23, 4 marks each, section D, जो आपको होगा, 6 marks की question 24, 29, each marks 6, यह है आपका 12 का model paper, पहले 4 question आपके यहां पर दिये होएं, M, C, Q में, 1 marks each, फिर आपका section B आता है, very short answer type question, question, आप यहां पर देख सकते हैं, इनको, 2 marks का एक question है, 4 marks वाले आपको 11 question आते हैं, यहां पर, जैसा कि आपको महलूम भी होगा, कौन से chapter में से, कितने question आएंगे, section D, long answer type question, 6 marks वाले 6 question, open choice में हैं, आपको, आप देख सकते हैं, हर question में आ रहा है, next जाते हैं, अब आपको जियोग्राफिय की दरफ, जैसा कि यहां पर जियोग्राफिय है, यहां पर 70 marks का question पेपर, section A, 18 question होंगे, 1 mark का एक question, section B, 4 question होंगे, 3 marks का एक, section C, 6 question होंगे, 5 marks का एक, section D, 2 question होंगे, 5 marks का एक, साथ में आपको map का question भी होगा, जैसा कि section A आपका है, यह देखिये, सभी आपको MC के होंगे, यह देखिये, 18 question आपको MC के होंगे, 1 marks के, section B में आपको 3 question होंगे, को इसे तक हो घंगे तक होंग Kenya ये आपके पांच अब को स्सक्र्ण का हैं कि जैसा कि ये हिस्टरी है पहले आपको objective type question होंगे question number one में आपको ये total question कितने बनते हैं 10, 11, 12 ये 20 question है 20 mc क्यों क्यों होंगे history वालों को 20 mc क्यों फिर आपको 3 marks के ये वाकी question बनेंगे 1, 2, 3, 4 फिर part c में आपको यहां पर यहां पर आपको 8 marks each के ये question है आपको देखिएगा open choice में और आपको part d जो होगा source based question होगा कुछ आपको यहां पर d o e होगी किस तरीके साब को यह पढ़ना है पूरा है फिर इसका answer देना है फिर आपको part e में map से कुछ दिया होगा वहां पर आपको map के बारे में दिखाना है यह आपका history हुआ अब हम जाते हैं उर्दू की तरफ उर्दू के स्टूडन बहुत नराज होते हैं कि हमारा उर्दू का कुछ नहीं लाया यह देखिए आपको यह उर्दू का model paper है आपका निसाबी किताब की नसरी असबाग से लिएगे एक्तबास के आखर पर दिएगे पाँच सोलाद के जवाब लिखने हैं आपको फिर ज़र देखिए मैं इसका model paper आपको ट्रेक दिखाता हूँ यह रूप को पहले दिखाता हूँ करना क्या है निसाबी किताब की नसरी असबाग से लिएगे चार सोलाद के दो के साठ से असी लफाज तब के इस वाज़ चलो पर चाही दिखाता हूँ मैं आपको किस तरी किसे आपका होगा कुछ अक्तबास दिये होगा फिर उसके इंड पर आंसर होंगे वो लिखने हैं या फिर दुबारा कोई अक्तबास होगा उसके इंड पर आंसर होंगे वो लिखने हैं कोस्ट नमर 20 आपको होगा कुछ कोस्टिन दियोंगे वहां पर आपको उनके आइसर लिखने, अफसाना गुल लिगुंड़ लिखने, कोस्टन 3 आपको अफसाना यस्वान हेुमरी पर नोट लिखनाए, सरसीता हमान के हालात यस जिंदगी या पर रहिसरा मार पर लिखनाए, स्वाल नमर 5 आपको होगा है, शेरी होज़ा, किसी एक शेरी हिसे को और से पढ़ने हैं, वराहत दीगे, कोई एक शेरी होगी, उसके एंड पर कोस्टन होंगी, उनके आपको आंसर देने हैं, दो शेरी होगी, दो में से आपको किसी एक आंसर देना है, तरचे जिल में से दो क की मरकज हैयाल की वजाहत कीजिए छे मागत का कोसलों की या फिर आपको फियाज अमद फियाज सरसीदम अमद जाफरी की हालाती जिन्दगी पर नोट लिखना है दो असलाफ की वजाहत मसालों के साथ कीजिए हुसने तैलील लफिनेशर तलमी खरदीब सौाल नो दर जजेल में से दो सौलाफ की तफसिली जूबात लिखिया लिगर तहरी की अद्बी हदमात की वजाहत कीजिए तरकी पसंद का पसे मनजर बियान कीजिए पिर आपको इन मेंसे दोगरने आपको फिर आपको अपने स्कूल की प्रिंसिपल की नाम फीसमाफ की लिखने या फिर खत लिखना है पिर आपको यहां पर मजमून लिखना है कोई एक और उसमें भी आपको यहां में होगा अखबारी रिपोर्ट लिखनी है लास्ट पर आप पूलिटिकल साइंस का पेपर कुछ इस तरीके से है पहले आपको उब्जेक्ट हुएं देखते हैं हम कितनी उब्जेक्ट हुएं आपको पहले पंधरा आपको एमसी के कोस्टन होंगे जो एक मार्क्स का हीच होगा फिर आपको बीस वोट तक लिखना है जो एक मार्क्स होगा कोस्टन नंबर जो आपको एर तक होंगे दो मार्क्स का एक लिखना है फिर आपको कोस्टन नाइन से थर्टीन तक चार मार्क्स के ईच लिखना है 14 से 16 तक पांच मार्क्स वाला होगा पैसेज होगी आपको आपको यहां पर प पहले 15 आपको MC के होंगे इस तरीके से या short answer या MC को कुछ भी हम कह सकते हैं section B जो आपको कहा very short answer type question 2 marks वाले 7 question होंगे आपको ये देखिए section C जो आपको कहा शाट answer type question होंगे 4 marks वाले 5 question ये दिये हुए हैं चिप को moment बगरा section D जो होगी आपकी passage होगी और map based question होगे एक passage साथ में map based question जैसा कि आप देखो यहां पर map based यह हुआ है यहां पर कुछ map पूछ रहा है पहले map का दिखाया है यहां पर A, D, B क्या है A, Pakistan, D, Iran, B कुछ और फिर इसके साथ में question नीचे पूछे है के country यहां पर experience save link काम पी क्या है long answer type question जो आपके है 6 into 6 6 marks वाले 6 question है यह आप देख सकते हैं और में है open choice आपको यहां तक आपका political अब जाते हैं हम education पर यहां पर education पर मैं आपको थोड़ा गोर से दिखाता हूँ आपको यहां पर कुछ easy हो जाएगा आपके लिए जो आपका curriculum chapter है यह सभी unit पहले आपके 10 marks के हैं curriculum में जो आपको objective type question होंगे दो यहां से लिए जाएंगे दो question जो दो marks बने passage आपको यहां से कुछ नहीं होगा very short answer type question दो होंगे चार marks के फिर आपका short answer type होगा एक जो चार marks का होगा फिर आपको यहां पर लांग answer कुछ नहीं होगा co circular activities जहां आपको 10 marks की बनती है दो question होंगे आपको एक marks वाले जो दो total बने फिर आपको यहां पर दो question होंगे चार marks वाले total art बने यहां पर आपका बन गया development of education in general के यहां पर आपको दो question होंगे passage आपको development of education in general के आप education वालों को यह chapter की सरफ message आएगी question कुछ नहीं आएगा यह बात जाद रखें दो message होंगे यहां से आपको जो पांच-पांच marks की होंगे population and education में आपको दो एक marks वाले दो question और साथ ही में एक दो marks वाला एक question और एक होगा छे marks वाला question educational thinker में आपको चार चोटे को सुन होंगे एक-एक marks वाले एक होगा आपको दो marks वाला एक होगा चार marks वाला statistic in education में आपको दो objective होंगे साथ में एक होगा दो marks वाला question और एक होगा छे marks वाला human growth and development में आपको दो objective होंगे दो होंगे दो मार्क्स वाले question एक होगा चार मार्क्स वाला question mental health and hygiene में आपको दो objective होंगे दो होंगे दो मार्क्स वाले एक होगा चार मार्क्स वाला learning में से आपको दो objective होंगे एक दो मार्क्स वाला question होगा और एक 6 marks वाला question होगा adjustment and माला adjustment दो objective दो 4 marks वाले बस total यह बनेंगे आपका यहां पर इस तरीके से आपका question paper होगा section first 20 MC क्यो question आपको होगे पहले जो है 20 देख सकते हैं कोई true false होगा कोई match होगा कोई कुछ भी हो सकता है section B जो आपका है यह आपको passage जो मैंने आपको बताए किस unit से आपको passage आएगी यह वही passage है एक scene होगी एक unseen होगी फिस section C जो आपका question 4 से लेकर 12 तक 2 marks वाले question होगे यह हैं आपका question section D जो है आपका question 13 से question 19 तक 4 marks each part E question 20 से 23 long answer type question 6 marks each यह हैं आपके education के question अब हम जाते हैं यहां पर हमें बच्चा क्या जिग्राफी भी हो गया अब अरबिक वालों को मैं अरबिक दिखाता हूं अरबिक का paper कैसा होगा यहां पर आप देख सकते हैं आपको जो जो यह question पर कुछ ही होगा सो मग का paper होगा advanced reading skill 10 marks effective writing skill beast marks applied grammar 24 marks al quran and hadith 10 marks poetry section 10 marks prose section 26 marks part 1st जो है आपका यहां पर identification noun word preposition from the passage extracted from the prescribed textbook from unseen passage and internal choice 10 question part 2nd जो होगा आपको जो आपको unseen passage से होगा यह कुछ नकालना है noun word preposition हो जारा part 2nd जो आपको short paragraph लिखना है Arabic internal choice होगी meaning of 10 words लिखना आपको prose portion से होगा internal choice होगी फिर आपको five simple question लिखने Arabic language जो आपको answer पूछे जाएंगे Arabic में लिखने है translation करना है आपको five sentence को English या उर्दू में Arabic से part third जो होगा आपको question होगा applied grammar से यह आपकी topic होगे अब वह फिल सलासिल महर तो थोड़ा मश्कल हो रहा है क्या है यह आप भी को मलूम हो part fourth translation of Quran verses आपको होगा जो text book से होगा आपको Arabic में से उर्दू to English लिखना है translation of hadith phrase को दी जाएगी आपको Arabic में जो आपको उर्दू to English में लिखना है part fifth explanation लिखना है reference to context किस poetry से लिया होगा लिखने वाला कोई है and contribution of किसी Arabic का poet का poet 6 explanation with reference to context in उर्दू English based on passage का होगा एक question आपको पूछा जाएगा sum and substance of topic prose section से translation of one paragraph out of two in उर्दू से English और multiple choice question होगे prose portion से जो 8 marks के होगे तो ये था आपके लिए आज जो model paper जो आपको किस पे टरन बार आपको exam में आएगा इस वीडियो को जएदा से जएदा शेयर करें ताकि सब की help हो सके वीडियो को देखने के लिए शुक्रिया thank you so much